काव्या रवी से मांग रही है अपना हक सब्सक्राइब करें इंडिया फोरूम्स हिंदी को और घंटी के निशान को दबाएं ताजा खबरों के लिए सीरिल धरम पत्नी में जैसा कि आप सबको पता है कि शो जल्द ही ओफेर होने वाला है और शो में मेजर सीन चल रहे हैं आज हुआ ये है कि काव्या है काफी गुस्से में जहां वो उसका सारा फ्रस्टेशन अपनी मम्मी पर उतार रही है अब काव्या के गुसे का कारण ये है कि जब से वो और रवी हनिमून से वापस आये हैं तब से प्रतिक्षा ने चाची मा का दिल जीत लिया है और उसको थोड़ा positive support मिल रहा है प्रतिक्षा रह रही है रवी के रूम में और काव्या रह रही है गेस्ट रूम में इसलिए काव्या को आ रहा है इस बात पर बहुत गुसा क्योंकि काव्या का कहना है कि वो रवी की पत्नी है तो वो सारे हग प्रतिक्षा को क्यों मिल रहे हैं अब देखना यह है कि काव्या रवी से अपना हग कैसे मांगती है। गुस्सा तो बहुत आ रहा है काव्यों को, obviously, because अब वो घर पे आ गई है, फिर भी उसे वो हग नहीं मिल रहा है। ततीक्षा हग जता रही है, रवी के बेड्रूम में घुश चुकी है, मैं गेस्ट्रूम में बैठी हूँ और जोतीमासी जो आ गई है उनको भी उसने इंप्रेस कर दिया है। मैंने इतना सारा खाना बनाया था जो मैंने कभी नहीं किया। उनके लिए specially किया था, फिर भी, you know, it all went to waste, इस तस दूब अभी मैं काफी इरिटेट हूँ, मैं कर में की कोशिश कर रही हूँ, कुछ नहीं कर रही हूँ, ऐसा नहीं हो रहा है, जो भी कर रही हूँ वो फेल हो रहा है, इसलिए अब इतना फ्रस्टेटेट हूँ basically, मौहम के साथ तो मैं बहुत इरिटेट हो चुकी हो क्योंकि वह हमेशा मुझे दिलासा देती कि वह कुछ ना कुछ करके हैंडल करवेगी पर वह उनसे नहीं हो पा रहा है तो अभी भी उन्होंने बोला है कि वह अब फाइनली कुछ बड़ा प्लान किया है उन्होंने और वह करने वाली है तो आगे आपको देखने में लेगा यह लास्ती आपको मार्जा चाहिए तो उन्हों के तलह मिस करेंगे अश का अभी अब लेकरने के आपको I will miss the show and the people a lot. Mere liye यह show बहुत ही special है मैंने यहां पे बहुत बढ़िया काम करने का मौका मिला है मुझे and I am very grateful for this opportunity. तो obviously थोड़ा बुरा लगेगा के show बंद हो रहा है but it's okay, हर चीज जब start होती है तो end भी होती है. New beginnings and I'll come and entertain you guys soon.